नमस्कार दोस्तों, मैं सागर आप सभी को वंस अगेन Study4Goals में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जैसा कि हम लोग अपकमिंग सीजीएल एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं और today is my topic is The Power And The Glory. Okay, हम लोग नॉवेल सेक्शंस में अगर जाएंगे तो there are 4 novels we have to read in English literature. और लिटरेचर में मैंने आपको कुछ टॉपिक्स तो करवा दिए हैं, but The Power And The Glory का मैंने एमसीक्यूज करवाया था आपको, बट मैं फिर से इस सेशन का समराइज कर दे रहा हूँ। और समराइज के बाद हम कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं, तो इस स्लाइड में अगर आप देखोगे तो आपकी अच्छी, आ, क्लियरिटी हो जाएंगी। तो देखना ना, ये अगर हम The Power And The Glory की बात करें तो इनके राइटर का नाम है Graham Greene. Okay, and second October 1904 में इनका जन्म हुआ, सेकेंड अक्टूबर 1904 में इनका जन्म हुआ था और थर्ड अप्रैल 1991 में इनकी डेथ हो गई थी। तो दो तीन चीज़ें आपको जाननी है कि born second October 1904 in UK, UK में इनका जन्म हुआ था, क्लियर। और अगर हम डेट की बात करें तो थर्ड अप्रैल nineteen ninety nineteen ninety one in Switzerland, Switzerland में इनकी डेथ हुई थी। आगे अगर हम आएंगे बात करेंगे तो पेरेंट्स की बात करें तो चार्ल्स हेनरी ग्रीन था इनके पेरेंट्स का नाम, पापा का नाम, और मरियन रेमंड्स ग्रीनी इनकी मदर का नेम था। तो देखिए पापा मम्मी के नाम तो आपको जानना ही चाहिए बेसिक, बट ना कहीं ना कहीं आपको इनका डेट और कब इनकी मृत्यु हुई, बुक कब पब्लिश्ड हुआ, क्या बुक का कोई टाइटल है, वो आपको ज़रूर जानना चाहिए। इसलिए जब भी आप नॉवेल को पढ़ो, शॉर्ट स्टोरीज को पढ़ो, तो आपको तीन चार पॉइंट आपको याद रखना है। तो हम लोग देखेंगे सबसे पहले पावर इन द ग्लोरी, क्या इसका कोई टाइटल है, क्या आ, सब टाइटल है, क्या किसी फेमस मैगजीन में पब्लिश्ड हुआ है, क्या क्या इसके लिए कुछ अवार्ड इनको राइटर को मिला है। तो इन सारे चीज़ों को जानना था आपको दो कामें करना, there are two works you have to done before studying any novels, drama and short story and poetry. First you know about the basic, you know the basic idea of the poets and writers, introduction and biography उनको पता, आपको पता होनी चाहिए। अगर you know the biography of the writers, then you can easily know about how to write, uh, in his work and how to deal his, uh, study material in a sequence way. Okay, तो हम लोग चलिए यहाँ पे ध्यान से देखेंगे और चीज़ों को समझेंगे कि आखिर The Power And The Glory में एक्चुअली बताना क्या चाहते हैं, क्या इन्होंने इसमें डिस्कस किया है। तो हमने पहले जान लिया। और अगर हम बात करें एजुकेशन की बात करें राइटर का, तो राइटर के सेक्शन में अगर आप जाओगे तो मैंने इसका एक लेक्चर भी शायद बनाया है, और लेक्चर नहीं बनाया होगा तो आपको ध्यान देना, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, बट अगर आप अगर कोर्स खरीदे होगे तो मैंने दो काम मैं करता हूँ। पहला मैं स्टोरी पढ़ाता हूँ और स्टोरी से पहले मैं राइटर का डिस्क्रिप्शन देता हूँ, लेकिन मैं आज भी थोड़ा राइटर्स के बारे में आपको बता दे रहा हूँ ताकि अगर आप पहले नहीं देखे होंगे तो मैं आ, उसके माध्यम से इसमें आप समझ जाओगे। तो मैं उस पीपीटी को भी, पीडीएफ को भी उठा लिया हूँ अपने साथ, क्योंकि बहुत सारे राइटर्स हैं तो मुझे थोड़ा सा उसको देखना भी पड़ता है ताकि मैं आपको गलत ना दे सकूँ। और दूसरी बात ये क्या है कि ये ना बिलोंग्स टू ट्वेंटी सेंचुरी, हमेशा एक बार पूछता है कि राइटर कब है, तो ट्वेंटी सेंचुरी से है। विलियम शेक्सपियर कब से है, तो सिक्सटीन सेंचुरी से है। विलियम वर्ड्सवर्थ कब से है, तो एटीन सेंचुरी से है। सेवनटीन सेवेंटी में उनका जन्म हुआ, तो आप समझो एटीन सेंचुरी में, नाइनटीन सेंचुरी में उनकी डेथ हो गई थी। पोएट लॉरेट भी वो बने हुए थे। आप विलियम शेक्सपियर की बात करेंगे तो पंद्रह सौ चौंसठ, सोलह सौ सोलह में उनकी मृत्यु हो गई थी। और English literature में विलियम शेक्सपियर का नाम बड़े ही तरीके से लिया जाता है। इसी तरह पावर एंड द ग्लोरी में Graham Greene की बात करेंगे तो उन्नीस सौ चार में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ इक्यानवे में इनकी मृत्यु हो गई थी। और कहा जाता है कि इन्होंने अपने लाइफ में फाइव प्लेज भी लिखे हैं। There are five plays, five play को इन्होंने लिखा, नाटक को लिखा है। और अगर हम बात करें इनके बारे में तो कहा जाता है कि including Brighton Box, the Ministry of Fear, the End of Affair, the Quiet American और ट्वेंटी फाइव नॉवेल्स। अगर हम बात करें तो ट्वेंटी फाइव नॉवेल्स इन्होंने अपने लाइफ में लिखे हैं। क्लियर? तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें इनके बारे में तो दस वो रोड सम कॉमर्शियल वर्क भी इन्होंने लिखा ही कॉल्ड इंटरटेनमेंट्स। कुछ कॉमर्शियल भी इन्होंने लिखा है जिनका नाम क्या है, इंटरटेनमेंट नाम है। तो आपको इनको भी ध्यान देना है। तो मैंने दो तीन चीज़ें बताई है लाइफ में, आ, पांच प्लेज लिखे हैं, ट्वेंटी फाइव नॉवेल लिखा है इन्होंने। इनका जन्म अगर इनकी बात करें तो ट्वेंटी सेंचुरी के इनका वर्क है, है ना। चलिए, थोड़ा मेरे से सर्दी भी हो गया इसलिए मेरी आवाज़ आपको क्लियर नहीं आ रही होंगी, इसको थोड़ा ध्यान आप रखोगे। चलिए आगे हम लोग बढ़ें, आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। अब आगे आते हैं तो इन्होंने सब उस कमर्शियल वर्क लिखा जैसे ही कॉल्ड इंटरटेनमेंट। और आगे अगर हम बात करेंगे अवार्ड की बात करेंगे तो इनको ना एक अवार्ड से भी सम्मानित किया गया जिसका नाम है शेक्सपियरियन प्राइज, नाइनटीन सिक्सटी एट में मिला था, शेक्सपियरियन प्राइज नाइनटीन सिक्सटी एट। तो इन चीज़ों को आप हमेशा ध्यान में रखोगे। और अगर हम बात करें तो short listed for a Nobel prize, हमको मतलब सेवरल टाइम, बहुत सारे टाइम इनको ना नोबेल प्राइज के लिए भी शॉर्ट लिस्टेड किया गया और for a literature in nineteen sixty six and nineteen sixty seven में इनको नोबेल प्राइज के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया गया था। और अगर हम बात करें जेरूसलम प्राइज भी इनको मिला है, अपने लाइफ में इन्होंने ट्वेंटी वन शॉर्ट स्टोरीज भी लिखे हैं। क्लियर? आप जब पढ़ोगे तो ये सब आपको मिलेगा। आगे हम आते हैं वर्क के बारे में अगर हम बात करें, the power in the glory written by Graham Greene, first publish हुआ, पब्लिश्ड हुआ था यूनाइटेड स्टेट में। कहाँ पे स्टेट में हुआ था ये? यूनाइटेड स्टेट में पब्लिश्ड हुआ था। नेम अगर हम इसकी बात करें तो द लेवरिथियन वेज इसको कहा जाता है, लेवरिंथाइन वेज।
क्लियर? टाइटल की अगर हम बात करें इसको, तो टाइटल में आप जानोगे, आप कभी-कभी आपसे टाइटल भी पूछ देता है, लेवरिंथाइन वेज। यूनाइटेड स्टेट्स में जब पहली बार ये पब्लिश्ड हुआ तो इसका नाम था ए, तो आप कभी-कभी इसको आप ज़रूर याद कर लोगे, ये आपको याद ही करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको लेकर के चलोगे। देखिए इस पीपीटी में आपको ना मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लेकर के आया हूँ, क्योंकि कहानियाँ बड़ी होती है, आपसे पूरा डिटेल नहीं पूछा जाएगा, कैरेक्टर आपसे पूछ सकता है, कौन सा मेजर कैरेक्टर है, प्रोटोगोनिस्ट कौन है, एंटागोनिस्ट कौन है, किनका मेजर रोल रहा है पोएम में, थीम क्या थी इसकी, कितने एक्ट थे इसके, तो आपको इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं खास करके प्ले सेक्शन में। तो आप अगर यहाँ पे आओगे तो मेजर कैरेक्टर की बात करें तो हमारा विस्की प्रिस्ट है। प्रिस्ट समझते हो आप, जानते ही होगे, जो प्रीच करते हैं, जो चर्च में रहते हैं, चर्च में इनका प्रीचिंग का काम रहता है, चर्च के पुजारी कर सकते हो। और विस्की इसलिए नाम दिया गया क्योंकि बहुत ज़्यादा ये अल्कोहल लेते थे, अल्कोहल पीते थे, ब्रांडी हो गया, वाइन हो गया, इनका सेवन ये ज़्यादा करते थे। और कहा जाता है कि जब इनको पकड़ा भी गया था, जब इनको आ, मैक्सिकन पुलिस पकड़ रही थी, तो यह भी वाइन ही ले रहे थे। अगर ओरिजिनल टेक्स्ट को आप पढ़ोगे तो पता चलेगा कि वाइन लेते हुए इनको पकड़ा गया था, है ना। अब आते हैं पब्लिश, पब्लिशन, पब्लिश, पब्लिश्ड कब हुआ है, पब्लिकेशन ईयर कौन सा रहा है, तो पब्लिश्ड इन 1994, इनको 1994 में पब्लिश किया गया है इस वर्क को, in US under the title the the Labyrinthian Ways, है ना, विकिंग प्रेस में। अगर ये कहानी कहाँ पे है तो हम बात करेंगे मैक्सिकन सिटीज में है, Mexican state of Tabasco in 1930s। किस तरह का नॉवेल है तो हम बात करेंगे, नॉवेल का टाइप भी आपसे पूछता है कि आखिर कैसा नॉवेल है। आ, देखिएगा कि आ, हमारे विलियम शेक्सपियर भाई साहब जो थे वो ट्रेजेडी भी लिखते थे, कॉमेडी भी लिखते थे, कॉमिक भी लिखते थे, टेम्पेस्ट आपको पढ़ना है ना। तो इस तरह से आ, आप देखोगे कि उनका कोई कोई ट्रेजेडी भी रहता था। ये हमारा जो मेन मेजर कैरेक्टर है वो लास्ट तक जिंदा ही नहीं बचता था, हीरो की मौत हो जाती थी। आजकल आप जो मूवियाँ देखते हैं, जितने भी वेब सीरीज़ आप देखते हैं, कहीं ना कहीं आप देखोगे ना तो शेक्सपियर से भी बहुत सारा प्लेस उनका वर्क को लिखा गया है। आर के नारायणा का मालगुडी डेज आप देखोगे, दूरदर्शन में प्रसारित होता था। कितने अच्छे गाँव के दृश्य को, गाँव के समाम माहौल को दिखाने का प्रयास किया जाता था। तो कह सकते हैं कि रियलिस्टिक नॉवेल था, नॉवेल ऑफ स्पिरिचुअल डेवलपमेंट यहाँ दिखाया गया है। सेंट्स का लाइफ दिखाया गया, कैसे आ, एक प्रीस्ट है जो पूरा लाइफ भाग रहा है, सिर्फ भाग रहा है अपने आप को बचाने के लिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ये कहा गया था कि अगर आपको यहाँ पे सरवाइव करना है तो या तो आपको क्या करना होगा, या तो आप विवाह कर लो, या तो आप इस धर्म को, रोमन कैथोलिक जो धर्म वहाँ पे चल रही थी उससे आपको मोह भंग करना होगा, उसको हटाना होगा, तब जा कर के आप वहाँ पे रह सकते हैं।
There are four part, इसमें कितने पार्ट हैं अगर हम बात करें तो फोर पार्ट्स होगा। फोर पार्ट्स के बाद कितने होंगे, चैप्टर की हम बात करें तो चैप्टर भी यहाँ पे आपको मिलेंगे तेरह चैप्टर में इसको डिवाइड किया गया है, है नहीं बड़ी बड़ी सी नॉवेल तो तेरह चैप्टर में डिवाइडेड है, फोर पार्ट्स है। और एक टाइटल भी, एक लाइन लिखा हुआ आपको मिलेगा, मैं लिख आगे आपको बता भी दूंगा इसके बारे में अगर मिले तो। देखिए मैंने सारे चीज़ों को कर दिया है आपको, बड़ा ही अच्छे से इसको मैंने तैयार किया। Published in 1914 in US under the title of Leviathan's Wage Winking Priest, set in Mexican state of Tabasco in nineteen thirties. इसको था 19 मान के चलिएगा, एक मिनट टाइपिंग एरर है, 19 है ना, nineteen thirties. Realistic novel, novel of spiritual development, saint life. Parts, four parts में अगर बात करेंगे तो चैप्टर और पार्ट्स मैंने यहाँ पे बता दिया, ये देख लो। टाइटल की बात करेंगे, for thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever, amen is a doxology recited at the end of Lord. Lord का बात करेंगे यहाँ पे, लॉर्ड इसको समझो, लॉर्ड प्रेयर। डॉक्सोलॉजी होता है स्तुति, मतलब कि आप क्रिश्चियनिटी में देखोगे कि प्रार्थना, परमात्मा को जो प्रार्थना किया जाता है वो यहाँ पे क्रिश्चियन का एक आप बहुत सारे देखोगे कि स्कूल्स भी होते हैं, वहाँ पे प्रेयर के समय इसको गाया भी जाता है ना। अगर जो कॉन-, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़े भी होंगे तो इस तरह का एक लाइन भी, टाइटल भी ये दिया गया है। अगर आपको इस तरह का ऑप्शन में मिलते हैं तो आप इसको ध्यान में रखोगे, क्लियर। तो एक टाइटल ये है। आगे बढ़ते हैं तो the power and the glory में क्या है, प्रोटोगोनिस्ट की बात करेंगे, मेजर कैरेक्टर की बात करेंगे तो विस्की प्रीस्ट हमारा एक है, ये आप जरूर ध्यान रखोगे, कोई भी कहानी में विस्की प्रीस्ट है। The last Roman Catholic priest, ये सबसे लास्ट है क्योंकि आ, वहाँ पे मैक्सिकन सिटी में क्या क्या, स्टेट में क्या किया जा रहा है कि सारे प्रीस्ट को भगाया जा रहा है, पकड़ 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 करके उसको जेल में डाल दिया जा रहा है, क्योंकि रोमन कैथोलिक को वहाँ से क्या किया जा रहा है, हटाया जा रहा है। वहाँ पे इस धर्म को मानने से, इनका प्रचार प्रचार करने से किन्हीं को उनको इजाज़त नहीं था कि प्रीच करे, लोगों को समझाए, ऐसा काम बिल्कुल इनको बंद करना था। इसलिए इनको भी आ, पकड़ने के लिए एक पुलिस को नियुक्त किया गया, जो हम आगे जब आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे। एंटोगोनिस्ट की बात करें, एंटागोनिस्ट, एंटागोनिस्ट की बात करें मतलब यहाँ पे कौन है, तो एक लेफ्टिनेंट है, मतलब कि हम लोग जो हिंदी में पढ़ते हैं लेफ्टिनेंट आप बोलते हो वही है। इसका स्पेलिंग कभी-कभी आपसे स्पेलिंग टेस्ट में पूछ सकता है, तो आप हमेशा याद रखोगे लाई यू है ना, और उसके बाद टेन करोगे, लाई you ten एंट, एंड मतलब चीटी होता है, टेन मतलब दस होता है, और लाई मतलब झूठ बोलना, यू तुम दस लाइयूटेनेंट और एन एथिस्ट हेट्स, हेट्स के बारे में भी यहाँ पे बात किया गया है। विस्की प्रीस्ट है, ईश्वर की स्तुति करने वाला एक भजन है जिसको डेक्सोलॉजी कहा जाता है, जो मैंने ऊपर में टाइटल आपको बताया। प्रोटोगोनिस्ट की बात करें तो विस्की प्रीस्ट पे चारों ओर कहानी घूमती है, इसी पे इर्द गिर्द घूमते रहेगी। पूरे इस नॉवेल को पढ़ोगे तो विस्की प्रीस्ट का जिक्र बड़ा ही आया हुआ है। और बाद में जब हम पूरे स्टोरी को पढ़ते हैं तो पता चलता है कि कहीं ना कहीं विस्की प्रीस्ट क्या है, वो कहीं ना कहीं कुछ सीन किया हुआ है। कहा जाता है कि प्रीस्ट जो होते हैं वो विवाह नहीं करते, आ, वो कोई सीन पाप कम किया जाए, मतलब कि अल्कोहल हाथ ना लगाना और आ, किसी के साथ इलिसिट रिलेशनशिप में ना रहना, मतलब विवाह नहीं करना, और विवाह भी है तो आ, किसी के साथ आ, फिर लव अफेयर में ना पड़ना, इस तरह के कुछ। लेकिन इसका देखिएगा बाद में चलेगा, विवाह भी हुआ है, इसकी वाइफ भी है, एक बेटी भी है, और इनको जेल ना हो, पुलिस पकड़े ना, इसलिए इनको कहा जाता था या तो आप कैथोलिक धर्म जो आप यहाँ पे प्रचार प्रसार करो उसको छोड़ दो, शादी विवाह कर लो, और आ, प-, जो भी कुछ टर्म एंड कंडीशन थे उसको फॉलो करने थे तो आपको जेल नहीं होगा। अगर आप नहीं तो आपको क्या करना होगा, दूसरा उपाय है यहाँ के पुलिस से, यहाँ के लोगों, यहाँ के प्रशासन से आपको बच कर रहना होगा, या पूरी तरह भागते रहता है। आगे आते हम बात करेंगे न हेट्स, इसलिए मैं यहाँ पे बताया हूँ क्योंकि नफरत करता है लेफ्टिनेंट किससे, ए विस्की प्रीस्ट से, और उसका यही प्लान रहता है कि हमको इसको फाइंड आउट करना है, चेस्ट करना है, इसको पकड़ना है, और देखना लास्ट में ये तो पकड़ ही लेता है। हीरोइन की बात करेंगे तो मारिया है, वाइफ ऑफ विस्की प्रीस्ट। देखिए मारिया हीरोइन की बात करेंगे तो वाइफ ऑफ विस्की प्रीस्ट। कहीं स्पेलिंग अगर एरर हो मैं वहाँ पे नहीं जा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा टाइपिंग में कभी-कभी एरर हो जाता है क्योंकि बहुत सारा वर्क हम लोग, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कहीं पे होगा तो मैं उसको ठीक कर लूँगा, वो बहुत बड़ा इशू नहीं, आप ध्यान से मेरी बात बस सुनो, कहानियाँ बस सुनो। आ, मारिया क्या है, वाइफ है विस्की प्रीस्ट की, तो आप इसको कोरिलेट कर सकते हो प्रोटोगोनिस्ट जो हमारे हीरो है उनकी वाइफ। और बात करेंगे डॉटर ब्रिजिडा, ब्रिगेडिया, थोड़ा मैं नाम भी प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पाता हूँ तो आप ध्यान दोगे, यहाँ पे देख लोगे ब्रिगेटा। तो Maria wife of Whiskey Priest had a daughter Brigida, Brigida. Mexican government was trying to suppress the Roman Catholic Church, मतलब कि जितने भी रोमन कैथोलिक चर्च थे कहाँ पे, मैक्सिकन गवर्नमेंट जो ओ, मैक्सिको इसमें ये कहानी पूरा गड़ा हुआ है, तो कहा जाता है कि सबको ना ट्रेजरी बिल्डिंग में बदल दिया गया था। जितने भी कैथोलिक रोमन कैथोलिक चर्च थे उसको सेपरेस किया जाता था, उसको ट्रेजरी बिल्डिंग में कन्वर्ट कर दिया गया था। तो एक प्रश्न वो भी बन सकता है कि किस तरह के बिल्डिंग में उनको आ, किया गया था, तो आप कह दोगे ट्रेजरी बिल्डिंग में उनको कर दिया गया था। देखो Mexican government was trying to suppress the Roman Catholic Church, Catholic was ban in a Mexican mainly in a Tabasco state. Catholic was ban in a Mexican mainly in the Tabasco जो स्टेट था, जहाँ वहाँ का जो स्टेट था टैबेस्को, वहाँ इसको पूरी तरह बैन कर दिया गया था। That Suppressions resulted the एक वहाँ पे वार भी हुआ था ना, आ, उसको लेकर के, क्योंकि आप देखोगे कि हर कंट्री में आपको हर तरह के लोग, हर धर्म के लोग मिलेंगे। और आज आप देखोगे कि वर्ल्ड में बहुत सारे कंट्री में आपस में युद्ध हो रहा है। कहीं पे आप देखोगे कि चर्च को लेकर के हो रहा है, कहीं पे मंदिर मस्जिद को लेकर के हो रहा है, कहीं पे आपस में दो धर्म हैं लेकिन आप धर्म को मानने वाले का कुछ अलग-अलग कैटेगराइज हैं, जो है कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ उनका, आ, ए को मान रहे, कुछ बी को मान रहे, इसी में थोड़ी कॉन्फ्लिक्ट हो रही है और फाइट हो जा रही है, और उसमें पिसता कौन है, आम आदमी पिसता। तो यहाँ भी ऐसा हो रहा था कि रोमन कैथोलिक चर्च मानने वाले लोगों को पकड़ा जा रहा था, अरेस्ट किया जा रहा था। और इसी बीच क्या हुआ कि रेस्ट्रो वार हुआ था 1927 से लेकर 1930 के बीच में रेस्ट्रो वार वहाँ पे हुआ था, है ना, इसी का रिजल्ट है। अगर हम नॉवेल बिगिन की बात करें तो escaping journey of whiskey priest, बचना चाह रहा है, कौन बचना चाह रहा है आपसे पूछेगा इस पे कि मैं वो बचता बचाता हुआ हमारा विस्की प्रीस्ट जा रहा है। The novel begin with the escaping journey of the whisky priest है। The port, the jungle, tree, Camerons, the village, the motel, hesitance, the Sierra Madre, mountain Chola, at last Carmen. इस तरह के नाम है। आप मैंने इसको सीक्वेंस में किया है कि पहले जंगल जाता है, ट्री कैमरोन्स जाता है, गांव एक जाता है। मोटेल मतलब होता है हाईवे में जो होटल्स होते हैं ना, जहाँ पे हम लोग खाते हैं, ठहरते हैं, बस वाले लोग हैं, तो उसके लिए मोटेल यहाँ पे कहा गया है। और सेसा मॉडरे, माउंटेन और चौला, ऐसे करके लास्ट में वो एट लास्ट कैमरोन पहुँचता, कारेमन। तो आपसे भी पूछ सकता है कि स्टार्टिंग वो कहाँ से किया था। एक पोर्ट, बंदरगाह समझते हो, जहाँ पे उसका बोट भी छूट जाता है। वो तो जा भागने के चक्कर में क्या होता है कि वहाँ बोट मिसिंग हो जाती है, वो बोट को पकड़ नहीं पाता और कुछ देर बाद इंतजार करने के बाद फिर एक बोट मिलता है और उस बोट से वो फिर आगे बढ़ता है। और वहाँ पे उसकी एक, एक अनजान स्ट्रेंजर मैन से मुलाकात भी होती है, वो भी कैरेक्टर आपसे पूछ सकता है, मैं आगे उसका जिक्र करूँगा। तो यहाँ तक समझ में आ रहा है सीक्वेंस में। तो आप इनमें से से पॉइंट को अगर आप पढ़ लोगे तो बहुत सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, है ना। इस तरह मैं कोशिश करूंगा जितना एग्जाम से पहले हो सके मैं सबके इस तरह से आपको बना दूं, ताकि आप तो पढ़ ही रहे हो और आप इसको भी अगर सुन लोगे एक बार में क्विक रिवीजन सेशन में तो आपका ये ठीक हो जाएगा। तो the lieutenant police continue follow the whisky priest. आगे अगर हम बात करें, आ, आगे जैसे तुम बढ़ोगे The Power And The Glory में चैप्टर वाइज पढ़ोगे तो priest encounter Mestizo on his way to Carmen, native place of priest. आप देखोगे जब द प्रीस्ट फर्स्ट इनकाउंटर, किससे इसकी मुलाकात सबसे पहले होती है, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। फर्स्ट इनकाउंटर मैस्टेजो, आप एक नया कैरेक्टर भी है जिससे इसकी मुलाकात होती है, तो आपको इसके बारे में भी जानना है। Mestizo in his way to Carmen, native place of priest. आगे आते हैं, आगे जब हम आएंगे तो आगे आप देखोगे हाँ मैंने कुछ और छोड़ा तो नहीं ना, मैं देख लेता हूँ एक बार पॉइंट। चलिए आगे आते हैं। कैरेमन में वो किससे मुलाकात होती है इसकी? इसकी मुलाकात होती है कैर कैरेमन्स में नेटिव प्लेस और प्रीस्ट का नेटिव प्लेस। नेटिव प्लेस भी आपसे पूछे तो आप इसको बात करोगे। Mestizo is a man of mistrust, half caste, has only two teeth, look yellow finger, spy of lieutenant, cheated William whiskey priest. कहने का सेक सक सकते हैं कि कैसा है, मतलब कि इसका कैरेक्टर यहाँ पे बताया गया बड़ा अच्छा नहीं है। स्पाई भी है लेफ्टिनेंट का, ये स्पाई जासूसी करता है, बताता है। नोकीले इसके दांत है, खाली इसके दो ही दांत है। लुक से इसको ऐसा लग रहा है कि ये अच्छा, इसका लुक भी नहीं है और यह क्या चाहता है, यह स्पाई भी रहता है लेफ्टिनेंट को, है ना। और अगर हम यहाँ पे एक और कैरेक्टर आपको आएगा, बार बार जब इसका नाम आ रहा है तो आप ध्यान रखना कि इसका भी एक बॉस है। इस कैरेक्टर, इस स्टोरी को जब आप पढ़ोगे तो आपको देखना जैफे नाम का एक कैरेक्टर आपको मिलेगा, जो इसका बॉस है। लेफ्टिनेंट का बॉस कौन था, कौन इसको जब भी ये अपना इन्फॉर्मेशन किसी को देना है तो यह पुलिस जो है, यह जो लेफ्टिनेंट है वह जैफे को इन्फॉर्मेशन देता था, तो इनका बॉस कर सकते हो। क्लियर? चलिए आगे अगर हम आएंगे तो आगे आप और ध्यान दोगे कि the mestizo is in his way to Caraman, native place इतना। मेस्टिजो द मैन, अब ये मैंने बता दिया। आप यहाँ पे देखोगे मैंने वेलो फैंगर्स बताया, तो कहने मतलब नोकीले दांत थे उसके, उस तरह से उसका लगा दो ही दांत था। आ, और मतलब वो ऐसा तो नहीं था उसको कर नहीं कर सकते कि इनके साथ मिल रहे हैं तो अच्छा फ्रेंडली नेचर तुरंत बन जाए, ऐसा नहीं, सो ऐसा करता था, बट अंदर बहुत कुछ उसका चलते रहता था। इस तरह का कैरेक्टर है। In a coastal town of Mexico the priest meet Mister Trench. अब जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो in a coastal town of Mexican, Mexican में एक कोस्टल टाउन है जहाँ पे मुलाकात प्रीस्ट की होती है मिस्टर ट्रेंच से। आप इसके बारे में भी आपसे पूछ सकते हैं। देखिए कैरेक्टर बड़ा अच्छे से जानना है। मिस्टर ट्रेंच से मुलाकात होती है तो मिस्टर ट्रेंच कौन थे भाई? इंग्लिश डेंटिस्ट थे, दांत के डॉक्टर थे। Take the priest to his house, takes brandy. वो अपने साथ इनको अपने घर लेकर के जाता है और ब्रांडी भी पिलाता है, एक तरह का वाइन होता है। मैं बता रहा हूँ कि विस्की प्रीस्ट नाम ही इसलिए इसका रखा गया क्योंकि बड़ा ही अल्कोहलिक था, बहुत ही ज़्यादा अल्कोहल लेता था, अल्कोहल की इसकी लत थी। और ये अपने घर लेकर के जब जाता है तो इसको ब्रांडी भी पिलाता है। उसी समय एक बॉयज आ जाता है, जब घर लेकर के जाता है ये तो बॉय आता है और बोलता है कि ना, अब boy comes for help his mother, अपनी माँ को बचाने के लिए, हेल्प के लिए मदद मांगता है एक लड़का। जब ये इसके अपने घर वहाँ जाता है तो एक बच्चा आ जाता है। और आपको मैं बता दूँ कि यह बहुत पैसे कमाने आया था यहाँ पे। मैं जो हमारा मिस्टर ट्रेंच है, जब आप इस स्टोरी को पढ़ोगे तो he wanted to earn more money, वो बहुत पैसा कमाना चाहता था इस स्टोरी में, इस नॉवेल में पढ़ोगे। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ वजह से उसके सारे पैसे ड्रॉप आउट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, वो किसी तरह कोई वजह रहा है स्टोरी में जो जो इसको हमेशा बुरा लगता है ना। और इसी समय आता है वो पैसे कमाने आया था, मैंने बता दिया। और अगर हम बात में अगर आए तो एक बच्चा आता है अपनी माँ की मदद करने के लिए कि मेरी माँ को मदद करे। और in Tabasco the priest worship and preaches the, और आप देखो कि टबेस्को में क्या काम था इसका, इसको प्रीच करना, जहाँ जहाँ ये जा रहा था, मैं ऊपर बता रहा था जंगल से लेकर के जहाँ भी मोटेल में गया, इसका एक ही काम था, ये ना लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताता था धर्म को लेकर के, और इसी को रोकना चाहती थी वहाँ की पुलिस, और इसको पकड़ने के लिए इसके पीछे एक लेफ्टिनेंट को लगाया गया था। आगे अगर हम फिर आएँगे, थोड़ा सा आगे हम अगर बढ़ेंगे यहाँ पे, तो आप ध्यान देना एक और आएगा in Tabasco the priest worship and preaches, ठीक है। In the lieutenant come there to arrest him but he runs. जब जब भी बहुत बार ऐसा मौका आया कि लेफ्टिनेंट को किसी स्पाई के थ्रू जानकारी मिला कि चलो अब पकड़ना है, अब पकड़ में आ जाएगा इसकी प्रीस्ट, लेकिन ये कहीं ना कहीं भाग जाता था इस मामले में। Finally he was arrested and sent to jail, meets a Catholic woman. और आप कह सकते हैं कि जब यह फाइनली इसको अरेस्ट किया गया, अरेस्ट करने के बाद वह एक लेडी वुमेन से वहाँ पे मिलता भी है, वो भी एक कैथोलिक थी। और कहा जा रहा है कि आप अगर कन्फेस कर दो कि नहीं मुझे जेल मत कीजिए, मैं अब धर्म आपका स्वीकार कर लूँगा, या जो भी वहाँ मैक्सिकन के कुछ रूल थे उसको मैं फॉलो कर लूँगा, तो आपको जेल नहीं होगा। बट ये तो मानने के लिए तैयार नहीं था, जो लोग नहीं मानने वाले थे उनको जेल में डाल दिया जा रहा था, उनको पनिश किया जा रहा था, हैंग कर दिया जा रहा था। तो वहाँ पे भी एक लेडी से उसकी मुलाकात वहाँ पे होती है। Father Jose was called the listen to the priest confession. अब देखोगे कि फादर जॉस को बुलाया जाता है कन्फेशंस के लिए, है ना, प्रीस्ट कन्फेशंस। क्यों? क्योंकि आ, जो जॉस हैं, फादर जॉस जो है, उनको लगता है, आ, यहाँ पे जॉस के बारे में थोड़ा आपको बता दूँ कि यहाँ पे देखिएगा कि कैथोलिक प्रीस्ट था जो कि ना अपने हाउस कीपर से ही शादी कर लेता है। क्यों कर लेता है? क्योंकि उसको लगता है कि अगर मैं अगर शादी विवाह ना करूँ तो जेल तो ही रहा, मेरी मृत्यु भी हो जाएगी, इससे अच्छा है कि मुझे विवाह कर लेना चाहिए। और वह हाउस कीपर से, Jose was a Catholic priest और मैरिज his a house keeper. और बताएँगे कि गॉस और the priest dream of his a martyrdom, मतलब कि आप देखोगे आगे जब आप बढ़ोगे तो आपको पता चलेगा the priest dream of his martyrdom and confess his sin. अंत में वो ऐसा उसको लगता है कि अब मैं शहीद होने वाला हूँ। जब उस जेल में वो पकड़ में आ जाता है तो उसको ऐसा फील होता है कि कहीं ना कहीं मैंने कुछ गलतियाँ की थी, मैंने कुछ पाप किया था, इसलिए क्योंकि वो किसी को बताया नहीं था कि मारिया और ब्रिजेडा उसकी बेटी है। बट आप स्टोरी को जब चैप्टर को पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि उसकी वाइफ भी थी और एक बेटी भी थी जो कि पब्लिकली लोगों को बताया नहीं गया था। तो कहने का सेंस है कि बहुत सारी छोटी छोटी बातें निकल करके आती हैं, इसलिए मैं आपको बार बार बताता हूँ कि आपको लेक्चर तो सुनना ही सुनना है, बट एक बार ना गो थ्रू आपको पूरे नॉवल को पूरा लाइन बाय लाइन आप मत, लेकिन एक बार आप पढ़ो एक बार, क्योंकि ना लेक्चर सुनने के बाद अगर आपको जो हम लोग नोट्स प्रोवाइड किए हुए हैं उसमें जाओगे तो हमने पूरे नॉवल को जो भी वर्क है उनको समराइज के फॉर्म में भेजा है ना, जब उसको आप पढ़ लोगे तो आपका देखना कि बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अभी मैं लेक्चर सुना रहा हूँ और एक बार आप किताब पलट के देखना, देखना चीज़ें जब भी आएंगी जो वर्ड समझ में नहीं आ रहा है तभी फिर आपको लगने लगा अरे सागर सर ऐसे बोल रहे थे, तो ऐसा शायद स्टोरी में होगा। और आप English के हो तो आपको जब पढ़ रहे होगे then you can easily translate in Hindi also, या आपकी अंडरस्टैंडिंग बड़ी अच्छी होगी तो आप पढ़ते पढ़ते आ जाएगा। और कह सकते हो खा लास्ट टाइम में उसको अपना सीन, अपना पाप सब याद आने लगता है। क्यों? क्योंकि इसको सज़ा क्या हो जाती है, फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। और कहा जाता है कि 2005 में this novel was included among 100 finest English novel by the Time magazine. और 100 सफल नोवेल में, मतलब कि 100 ये 100 जो फाइनेस्ट नोवेल होते हैं उनमें इसको 2005 में टाइम मैगजीन के द्वारा इनको आ, रखा गया था। तो इस तरह की बातें आपको पता होनी चाहिए। और अंत में भागते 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 यह अपने आप को कन्फेस भी करता है और चीज़ें इसके सामने, आंखों के सामने आने लगता है कि हाँ मैं प्रीस्ट तो था, बट क्या सही मायने में मैं प्रीस्ट था, क्या सच में मैंने गलतियां कुछ की थी, क्या मुझे कन्फेशन करने का ज़रूरत है। तो इस तरह से ये कहानियाँ चलती हैं चारों तरफ। कुछ पॉइंट्स और होंगे तो मैं भी वो भी आपको क्लियर कर दे रहा हूँ ताकि जब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये रहे। आ, आपको दो तीन चीज़ें याद रखनी है, मैं एक बार फिर से रिवाइज आपको करवा रहा हूँ कि आपको पब्लिकेशन डेट जरूर पूछेगा। The Power And The Glory is 1940, आप ये याद जरूर रखोगे। एक बार आप इसको याद करो 1914 में हुआ, क्योंकि अभी जो क्वेश्चन का पैटर्न चल रहा है पब्लिकेशन, जितने भी कैरेक्टर हैं उन कैरेक्टर को आप ज़रूर याद रखोगे। कैरेक्टर आप कर लोगे, है ना, कैरेक्टर अगर आप करते हो तो बहुत सारी चीज़ें आपकी ठीक हो जाती है। कैरेक्टर आपके माइंड में रहना चाहिए। विस्की प्रीस्ट के वाइफ और बेटी का नाम आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले वो किससे मिलता है, उसके बाद ट्रेंच का क्या था, डॉक्टर था, आ, राइटर था, इस तरह के ऑप्शन आ जाए तो आपको पता होना चाहिए वो डेंटिस्ट था। मतलब।